हे स्टूडेंट्स, इस tutorial के अंदर हम इस चैप्टर का सबसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन सबसे इंटरेस्टिंग वे में सॉल्व करेंगे। कैसे? देखो, ये क्वेश्चन कहता है ये जो फिगर है it depicts a racing track. तो ये एक racing track हो गया, ठीक है, whose left and right ends are semicircular. तो वो कहता है कि ये एंड semicircular है और ये एंड भी semicircular है, तो इसका मतलब ये ट्रैक को एक्चुअली मैं चार पार्ट्स में स्प्लिट कर सकता हूँ। कैसे? देखो, एक पार्ट तो ये हो गया, क्योंकि सेमी सर्कल जहाँ से शुरू होता है उसको छोड़ के बाकी का पार्ट तो स्ट्रेट होगा, और यहाँ पे भी जहाँ तक सेमी सर्कल शुरू होता है उससे पहले वाला पार्ट स्ट्रेट होगा, तो इसका मतलब ये एक्चुअली एक रेक्टेंगुलर रीजन है, ठीक है। सिमिलरली एक रीजन ये बन जाएगा, ये भी रेक्टेंगुलर रीजन होगा, और एक वो सेमी सर्कुलर और एक ये इधर, ये भी semicircular रीजन होगा। तो चार रीजन हो गए हमारे पास, ठीक है। अच्छा, अब इसमें एक चीज और सोचने वाली इंपॉर्टेंट इसमें समझने वाली ये है कि ये जो बीच में ब्लू वाली लाइंस है ना, इनको आपने कंसिडर नहीं करना। आप सिर्फ यही सोचो कि आपका जो ट्रैक है वो बस ये ट्रैक है, ठीक है। तो ये हमारे पास ट्रैक है, उसके अंदर क्या है, लाइंस कैसी हैं, उसको आप इग्नोर कर दो, ठीक है। तो चलो मैं एक काम करता हूँ, मैं वापस से फिर से अभी ओरिजिनल ट्रैक पे ही आ जाता हूँ, ठीक है, जो हमें गिवन था। कलर ट्रैक हम बाद में देखते हैं समझने के लिए। ये कहता है the distance between the two inner parallel line segments is 60 metre. देखो इनर पैरेलल लाइंस, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये जो ब्लू वाले ट्रैक्स हैं इनको छोड़ दो, ये तो ट्रैक्स हैं अंदर। तो एक लाइन ये बाहर ब्लैक वाली बन रही है और एक ये अंदर वाली बन रही है, लेकिन पैरेलल है तो पैरेलल का मतलब स्ट्रेट होंगी लाइन सेगमेंट्स। तो ये जो यहाँ रेक्टेंगल बनती थी ना, तो अब हम उसके ऊपर चलते हैं। ये इसको ऐसे समझते हैं, ये दो रेक्टेंगल्स थी, ये semicircular पार्ट और ये जो अंदर वाली लाइन है, ठीक है। तो अब इसमें हमें पता है कि यहाँ से लेके ये यहाँ तक स्ट्रेट लाइन है और ये यहाँ से लेके ये यहाँ तक ये स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। ये स्ट्रेट लाइन सेगमेंट, ये स्ट्रेट लाइन सेगमेंट, तो ये जो दो पैरेलल लाइन सेगमेंट्स हैं इनके बीच का डिस्टेंस 60 मीटर्स है, तो यानी कि ये जो डिस्टेंस है ये हमें गिवन है 60 मीटर्स, ठीक है। और and they are 106 metres long, तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक 106 मीटर है, तो यानी कि ये भी 106 मीटर्स होगी, ठीक है, क्योंकि ये रेक्टेंगुलर रीजन है, तो ये हो गया 106 मीटर्स, तो ये भी आ गया हमारे पास। सिमिलरली ये भी 106 मीटर्स होगी, okay. If the track is 10 metre wide, अब ये पूरा ट्रैक है, ठीक है, ये पूरा ट्रैक है और ट्रैक कितना वाइड है, 10 मीटर्स, तो यानी कि ये जो, ये इतनी जो हमारे पास ये इसकी विड्थ है ये हमें गिवन है 10 मीटर्स।
तो एक तरह से ध्यान से देखा जाए तो ये जो है, ये पूरी जो रेक्टेंगल बनती है ये उसकी लेंथ हो गई और ये क्या हो गई उसकी ब्रेड्थ। तो ब्रेड्थ हमें कितनी गिवन है, 10 मीटर्स, ठीक है। ये 10 मीटर, सिमिलरली ये भी 10 मीटर्स ही होगी, ठीक है, क्योंकि पूरा 10 मीटर्स चलता जा रहा है तो सारा 10 10 10 10 ही है, ठीक है। तो ये विड्थ हो गई, ओके। अब वो कहता है find the distance around the track along its inner edge. तो ये इनर एज है, ये पूरा ब्लैक वाला इनर एज है। वो कहता है इसका आप डिस्टेंस फाइंड आउट करो। तो डिस्टेंस फाइंड आउट करना देखो कितना आसान है। ये हमें पता है कि ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो रेड वाला पोर्शन है ट्रैक का ये 106 मीटर्स है। इसी तरह से ये रेड वाला पोर्शन जो है ये भी 106 मीटर्स है। तो 106 प्लस 106 ये तो निकल आया, ठीक है। अब ये जो अंदर वाला एज है, अब इसमें ये पार्ट और ये पार्ट तो निकल आए, लेकिन अब अगर आप ध्यान से देखो ये जो बाकी का सेमी सर्कल इधर और एक सेमी सर्कल उधर, तो इसकी सरकमफ्रेंस ये भी हमें फाइंड आउट करनी पड़ेगी और इधर से इसकी सरकमफ्रेंस ये भी हमें फाइंड आउट करनी पड़ेगी, ठीक है। तो अब इस पॉइंट को मान लो मैं बोल देता हूँ से ए, इस वाले पॉइंट को मैं बी बोल देता हूँ और यहाँ पे कोई एक पॉइंट ले लेते हैं से वाई, ठीक है। तो ए वाई बी ये इस सेमी सर्कल की सरकमफ्रेंस है। पूरा सर्कल हो तो सरकमफ्रेंस होती है टू पाई आर और आधे सर्कल की कितनी हो जाएगी पाई आर. तो ये पाई आर, तो मुझे सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए, रेडियस। तो रेडियस, अब ये सेमी सर्कल है तो सेमी सर्कल है तो इसका मतलब ए बी इसका डायमीटर हो जाएगा और ए बी कितना है 60 मीटर्स, क्योंकि दो जब तक ये पैरेलल चल रही हैं उनके बीच का डिस्टेंस 60 मीटर्स गिवन है। तो अगर इसको मैं ओ पॉइंट मान लूँ तो ओ ए मेरे पास हो जाएगा 30 मीटर्स, तो रेडियस आ गया, ये हो गया रेडियस। सिमिलरली इसका भी रेडियस जो है वो 30 मीटर्स ही होगा, तो इसका मतलब जितनी सरकमफ्रेंस ये होगी उतनी ही ये होगी। तो पाई आर इधर से, पाई आर यहाँ से, 106 ये, 106 ये, तो इन चारों को हम ऐड करेंगे तो ये जो इनर एज है इसकी हमें लेंथ मिल जाएगी। So let's solve it first. तो अब हमने इनको ऑलरेडी ए बी वाई बोला था, तो इस पॉइंट को मैं सी बोल देता हूँ, इसको डी और इसको जेड। तो सबसे पहले ये जो सेमी सर्कल्स बन रहे हैं इनका रेडियस, तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि डायमीटर कितना गिवन हमें, डायमीटर ऑफ सेमी सर्कल्स। तो दोनों जो सेमी सर्कल लगाए उनका डायमीटर बनता है 60 मीटर्स। तो इसका मतलब रेडियस, दोनों का ही जो रेडियस है, तो रेडियस उसको हम आर बोल देते हैं ऑफ बोथ सेमी सर्कल्स, वो हमारा आ जाएगा 30 मीटर्स, ठीक है। तो अब ये जो हमने डिस्टेंस निकालना है इनर एज का, वो कितना आ जाएगा, तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ। देखो अब जो डिस्टेंस हमने निकालना है वो एक्चुअली कितना हो जाएगा, एक तो ये ए सी लेंथ हो गई, ठीक है, प्लस एक ये बी डी लेंथ हो गई, ठीक है, प्लस इस सेमी सर्कल की ये सरकमफ्रेंस, तो ये हो गई ए वाई बी, तो ये बेसिकली एक आर्क है, तो ए वाई बी इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, plus C Z D, C Z D ये भी एक आर्क है, इसको ऐसे लिख देते हैं। तो दिस इज इक्वल टू ये हंड्रेड सिक्स प्लस ये hundred six plus A Y B, अब रेडियस हमें पता है थर्टी मीटर्स, तो ये हो जाएगा पाई आर, ठीक है, तो ये हो गया पाई आर प्लस ये भी हो गया pi R. So this is equal to hundred six plus hundred six कितना हो गया two hundred twelve plus pi r plus pi r हो गया two pi r. So this is equal to two hundred twelve plus two into twenty two by seven into r है हमारा थर्टी। तो इस सबको जब मैं सॉल्व करूंगा तो ये हो जाएगा two eight zero four by seven इतने मीटर्स, ठीक है, तो लेंथ के यूनिट मीटर्स होंगे। तो ये हमारा आंसर आ गया पहले पार्ट का कि ये जो इनर एज है इसका टोटल डिस्टेंस कितना बनता है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया कि हमने इसको कैसे निकाला है। I know थोड़ा सा कभी कभी ट्रिकी लगता है, लेकिन कुछ है नहीं खास इसमें। जो इनर लाइंस हैं उनसे कंफ्यूजन होती है इसमें, तो उसको अगर आप भूल जाओगे, इस तरह से विजुअलाइज करोगे तो बड़ा आसान लगेगा। Let's now move to the next part. अब सेकेंड पार्ट में हमें वो कहता है कि ये जो ट्रैक है इसका पूरा एरिया निकालो। तो ये जो पूरा ग्रीन और रेड एरिया है ये फाइंड आउट करो। देखो इसको फाइंड आउट करना बड़ा आसान है। एक रीजन ये बन रहा है हमारे पास रेड वाला, ठीक है, जो रेक्टेंगुलर रीजन है, तो इसका एरिया जो है वो हमें पता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ ये होता है, ठीक है। और सिमिलरली ये जो रीजन टू है इसका एरिया और इसका एरिया बराबर होगा क्योंकि डायमेंशंस बराबर है, ये भी रेक्टेंगुलर सेम डायमेंशन का, तो इन दोनों का एरिया तो मिल गया हमें। अब बात करते हैं इसकी, इसको बोल देते हैं से रीजन थ्री और इसको बोल देते हैं से रीजन फोर। तो जितना रीजन थ्री का होगा उतना ही रीजन फोर का होगा क्योंकि सिमेट्रिकल है, डायमेंशन सेम है। अब रीजन थ्री का एरिया कैसे होगा, देखो ये हमें पता कि सेमी सर्कुलर रीजन है, ठीक है, ये एक्चुअली सेमी सर्कुलर रीजन है। तो इसका मतलब ये है कि अगर मैं इसको ऐसे कंसिडर करूं, ये अगर मैं इसको मान लो बोल देता हूं ई और इसको बोल देता हूं एफ, ठीक है, तो ये ई एफ और इस पॉइंट को मैं जी बोल देता हूं, ठीक है, तो ई एफ जी ये एक्चुअली एक पूरा सेमी सर्कल बन गया। तो इस सेमी सर्कल, बड़े सेमी सर्कल में से अगर ये जो छोटा सेमी सर्कल है ये ए बी वाई, तो बड़े सेमी सर्कल में से अगर मैं ये छोटा वाला सेमी सर्कल इसका एरिया सब्ट्रैक्ट कर दूं तो मुझे ये ग्रीन वाला एरिया मिल जाता है। तो जितना ये एरिया होगा उतना ही इसका भी एरिया होगा। तो एक को फाइंड आउट करो, उसको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो अब हमें क्या चाहिए, ये जो बड़ा वाला सेमी सर्कल बन रहा है, ये जो बड़ा वाला सेमी सर्कल बन रहा है, इसका रेडियस। तो इसका रेडियस कैसे मिलेगा? देखो जो अंदर वाला है उसका रेडियस तो हमने पहले ही निकाल लिया था कि वो है थर्टी मीटर्स, ठीक है, ये हमने पहले ही निकाल लिया था थर्टी मीटर्स है क्योंकि वो सिक्सटी का हाफ हो जाएगा। तो अब ट्रैक की जो विड्थ है ये हमें टेन मीटर्स गिवन है, तो यानी कि ये टेन मीटर्स हो गई, ठीक है, ये टेन मीटर्स हो गई, ये थर्टी मीटर्स हो गया। तो इसका मतलब ओवरऑल ये जो बड़ा वाला सेमी सर्कल है इसका जो रेडियस है वो कितना हो गया, फोर्टी मीटर्स। तो इसका हमने रेडियस निकाल लिया, अंदर वाले का रेडियस पहले ही पता है, तो बड़े वाले के एरिया में से छोटे वाले के एरिया को हम सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये जो बड़ा सेमी सर्कल है, तो मेरे पास ये जो सेमी सर्कल है ई एफ जी, इसके रेडियस को मैं बोल देता हूँ उसे आर डैश, ये कितना आ जाएगा thirty plus ten, thirty plus ten यानी कि फोर्टी मीटर्स। और ये छोटे सर्कल का तो हमें पहले ही पता था, चलो फिर भी लिख लेते हैं, semi circle A B Y, A B Y, इसके रेडियस को हमने आर बोला था, तो ये हमारे पास है थर्टी मीटर्स, ठीक है। तो अब हम इस रीजन, ग्रीन रीजन का एरिया निकालेंगे, तो एरिया ऑफ रीजन थ्री, तो ऐसे मार्क कर लिया करो वन टू थ्री फोर, तो लिखने में आसानी होती है और क्लैरिटी रहती है किस रीजन की बात कर रहे हैं। तो मैं थोड़ा सा क्विक कर रहा हूँ, बड़े सेमी सर्कल में से छोटे सेमी सर्कल का एरिया डायरेक्ट माइनस कर रहा हूँ, तो ये हो जाएगा pi r dash square by two minus pi r square by two. तो यहाँ पे पाई बाय टू कॉमन है तो अंदर हो जाएगा r dash square minus r square. So this is equal to twenty two by seven into two into ये a square minus b square का फॉर्मूला लगा दो, आर डैश माइनस आर और आर डैश प्लस आर, इससे कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। So this is equal to twenty two by seven into two into r dash minus r यानी कि फोर्टी माइनस थर्टी ये हो जाएगा टेन और फोर्टी प्लस थर्टी ये हो जाएगा सेवेंटी। तो ये टू के साथ ये कटा फाइव, ये सेवन के साथ ये कटा ten, so this is equal to one one zero zero इतने मीटर स्क्वायर। तो ये एरिया आ गया इस ग्रीन वाले ट्रैक का। तो जितना इसका एरिया है उतना ही अब इसका होगा। तो मैं सिमिलरली लिख सकता हूं, सिमिलरली एरिया ऑफ ट्रैक फोर वो भी कितना आ जाएगा इलेवन हंड्रेड मीटर स्क्वायर, ठीक है। और अब हम टोटल एरिया निकाल लेते हैं। So total area of track, total area of track वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा area of region one plus two plus three plus four, ठीक है। तो रीजन वन का एरिया लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो मैं थोड़ा सा क्विकली कर रहा हूँ। लेंथ इंटू ब्रेड्थ यानी कि 106 इंटू 10, तो 106 इंटू 10 प्लस रीजन टू भी 106 इंटू 10 प्लस रीजन थ्री हमने अभी अभी निकाला 1100 प्लस रीजन फोर भी 1100। So this is equal to, आप यहाँ पे लिख लेना एरिया ऑफ रीजन वन जब लिखते हो तो लेंथ इंटू ब्रेड्थ, ठीक है, वो लिख लेना यहाँ पे। तो ये हो गया 1060 plus 1060 plus 2200। So this is equal to, इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 4320 इतने metre square, right. So this is your answer. तो ये टोटल एरिया हो गया इस पूरे ट्रैक का। इसमें से आप इसको इग्नोर कर दो, ये मत कंसिडर करना कहीं बीच में, ठीक है। तो ये पार्ट नहीं है, सिर्फ ये है जिसका हमने एरिया निकालना है, ठीक है। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, इसको कैसे सॉल्व करते हैं। डिफिकल्ट बिल्कुल नहीं है, वो बस बीच वाली लाइंस कंफ्यूज करती हैं sometimes. Okay, so now if you think that this video should be shared with your friends and your classmates, then please share it, but only if you like. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.